सेलो फेंट वेलकम बैक टू मैं चैनल कैसे हैं आप सब मेर नाय भरत और आज वीडियो का धरंग जो है अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं सैमसंग के गैलक्सी A03 कोर की तो यह जो मॉडल है यह आ चुका है मेरे पास और अच्छा खासा दिखने में जो है फोन है बड़ा सारा अगर बात करें तो आपको जो है इंफिनिटी वी डिस्प्ले आपर देखने को मिल जाती है इसके लावा यहाँ पर HD PLUS डिस्प्ले मिलती है और 5000 की बैटरी मिलती है पांच जार एमेच की जो है बैटरी यहाँ पर देखने को मिल जाती है तो जली जल्दी से इसको रुपए तो अगर आप पर्चेस करना चाहते हैं तो लिंक जो है में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूगा माँसे जागर क्या पर्चेस कर सकते हो तो लेट स्टार्ट वीडियो सबसे पहले जो है आपर आपको फोन मिल जाता है और काफी अच्छी बड़े साइस का जाता है इसको रख देते हैं साइड में इसके लावा यहां पर आपको एक ट्रेवल चार्जर मिलता है और बड़ा सारे ट्रेवल चार्जर है बात करें अगर एंपिर की तो यहां पर लगवग 7.5 MPR का जो है चार्जर मिलता है तो नॉर्मल चार्जर है बहुत ज्जादा लबी केबल आपको नहीं इंद देखने को मिल जाते हैं तो इन सब को रखते हैं और देखने को नहीं मिलने वाला है कोई ग्लास बैक नहीं है तो प्लास्टिक बॉड़ी है पूरी तरह से तो लेकिन अच्छी जो है फिनिशिंग दी हुई है सेमसंग ने काफी अच्छा काम किया है सिंगल कैमरा पीछे की तरफ जो है एट मेगापिक्सल का आपको देखने को मिलेगा फ्रेंट की अगर बात कर यहां पर हैट फोन लगाने के लिए जैक दिया हुआ है और नीचे की तरफ जो है नॉइस कैंसलेशन का माइक भी दिया हुआ है तो यह सारी चीज़ आपको मिलती है तो चलिए इसको स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं कैसा जो है यह फोन है वेट के अगर बात करें त लगबग 200 या 205 ग्राम्स का जो है इसका वेट है 5000 एमेज की बैटरी तो उसे साफसे फोन थोड़ा सा हैवी आपको मिलने वाला है सुवेंट फर्स्ट बूर्ट हो चुका है कुछ इस तरह का जो आपको लुक देखने को मिलता है और काफी जाद अच्छी जो है डिस्प्ल नहीं दी गई है जाद तर या तो सैमसंग की एप से या फिर गूगल की एपस आपको मिलती है सिर्फ एक स्पोटिफाइए यहां पर आपको देखने को मिल जाती है तो अगर अगर आप फोन में चलके देखें तो यहां पर सब कुछ आपको डिटेस दे रखिए वर्जन जो आपको Android 11 यहां पर out of the box मिलने वाला है इसमें November का security patch दिया हुआ है 2021 का उसके बाद अपडेट नहीं है अभी मैंने अपडेट नहीं किया हुआ है फोन को यहां पर आपको जो है model number वगरा सब चीज़ दी हुई है तो Android 11 वर्जन यहां पर आपको देखने को मिल आता है सब्सक्राइब बात करें कि तो आउट आफ दा बॉक्स आपको 32 में से 8.7 GB जो है लगबग storage फुल मिलेगा बाकिका खाली मिलेगा तो लगबग 22 GB आपको खाली मिल जाएगा यहां पर इसके अलब अगर बात करें अगर अगर आप नॉर्मल टास्क्राइब करते हैं उस परपस के लिए मुझे लगता है यह फोन काफी जाधा अच्छा रहने वाला है इसके लाब यहां पर जो आपको Samsung का ही OS देखने को मिलता है तो उसकी जो quality है बहुत ही अच्छी है, fluidity बहुत अच्छी है, बिल्कुल भी को ऐसा hanging का जो है issue फील नहीं हो रहा है फटा-फ प्राइस के साब से जो अच्छा काम किया हुआ है Samsung ने, so camera quality के बात करें तो यहां पर आपको decent camera quality मिल जाती है, यहां पर आप देख सकते है details जो है, अच्छी capture की है, zoom करने पर ज्यादा फट नहीं रही है, तो price के साब से सिर्फ 8MP camera है लेकिन जो quality है वो आपको अच्छी खा office बर करते हैं, तो उस purpose के लिए आप इस phone को purchase कर सकते हैं, वहाँ पर आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी, so friends अगर final verdict की बात करें, तो अगर आपका budget जो है 8,000 रुपे है तो आप इस phone को purchase कर सकते हो, 8,000 रुपे में आपको RAM थोड़ी सी कम मिलने वाली है इस phone के अ साथ ने, और बड़ी display मिल जाती है, 6.5 इंच के HD plus display मिल रही, तो वो सारे features अच्छे हैं, प्रोसेसर यहाँ पर जो है कौन सा use किया गया है, जाधा कोई detail यहाँ पर डबे पे भी नहीं दी विए, वैसे भी नहीं दी विए, exynos का ही होगा जहां तक मुझे लग रहा है, snapdragon और यूज नहीं किया इस phone के साथ, बाकी detail में, description में mention कर दूँगा, इसके अलावा phone overall मुझे अच्छा लगा है, और build quality बहुत solid है, इस phone की 8000 रुपे में जो है, आपको एक बहुती अच्छा और premium phone यहाँ पर मिल रहा है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आए, तो please वीड कर दीजे, चैनल पर नहीं हो, तो subscribe कर लिजे, bell notification को भी on कर लिजे, कोई भी question या comment है, तो नीचे comment box में comment भी कर सकते हैं, इस वीडियो में इतना ही था friends, मिलते हैं, अगले वीडियो में तब तक के लिए, बाबाई